नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल सैनी अपने YouTube channel smart insurance में आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि consumable cover, कि मैं आपको अगले वाले टॉपिक जो रहेगा वो consumable cover के बारे में बताऊंगा। तो जुड़े रहिए मेरे YouTube channel smart insurance से और सबसे पहले मेरे वीडियो को आप सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो मैं आपको आज consumable cover के बारे में बताता हूँ, consumable cover होता क्या है और हम पॉलिसी पे उस पर उसको किस प्रकार ले सकते हैं। जैसे ही हम बीमा कराने जाते हैं तो सबसे पहले हम जो आप फर्स्ट पार्टी insurance वो कर देते हैं या जीरो डेफ कर देते हैं, आपको रिटर्न टू इनवॉइस दे दिया। तो क्या रहता है कि जैसे ही आप ये चीज़ों को ले लेते हो तो आप उनसे एक चीज़ की रिक्वेस्ट और कर सकते हो कि सर आप मेरे लिए consumable cover और ऐड करवा दीजिए, मैंने प्रीवियस एक क्लेम लिया था उसमें मुझे काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा था और बेसिकली मैंने उस समय जो मेरा consumable cover ना होने की वजह से मैंने बारह से पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास पे करे थे। तो मैं आपको उस चीज़ के बारे में बताता हूँ आज के consumable cover होता क्या है। consumable cover एक ऐसी चीज़ है या एक अपनी पॉलिसी पे आप मेंशन कराते हो, जैसे आप नील depreciation लेते हो वैसे ही consumable cover का काम होता है। जैसे कि आपने अपनी गाड़ी की पॉलिसी ली, ठीक है, आपकी गाड़ी का हो गया एक्सीडेंट। जब आ, आपको पहले तो पता नहीं चलेगा कि ये क्या है, क्या चीज़ है consumable cover, ऐसा आप कुछ जानते भी नहीं रहते ज़्यादातर। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो मैं आपको आ, आप इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा कि consumable cover आप कैसे ले सकते हैं। जैसे हम consumable cover के लिए शोरूम जाते हैं तो वहाँ आप सबसे पहले आप डीलरशिप से consumable cover का आप बोल के, है ना, या फिर आउटसाइड यहाँ से भी आप बीमा कराते हो उससे बोल के आप consumable cover अवश्य करा लें। consumable cover कराने के बाद कभी खुदा ना खास्ता आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है तो उस स्थिति में जब आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ, आपका गाड़ी का बन गया लाख रुपए का बिल। अब शोरूम वाले आपसे मांग रहे हैं कि साहब मेरे को आपको दस हज़ार रुपये के जरूर, दस हज़ार रुपये आपकी गाड़ी में बिल बना है, तो आप वहाँ उस चीज़ को दिखाओगे कि भैया दस हज़ार रुपये मेरा किस चीज़ का बना है। तो फिर आपसे वो बात करेंगे कि सर consumable cover आपकी गाड़ी में ऐड नहीं था या आपकी पॉलिसी पे मेंशन नहीं है या आपने उसका consumable cover का लिया नहीं है अपनी पॉलिसी पे, तो फिर आपको मजबूरी कहीं ना कहीं आपको दस हज़ार रुपये देने वो पड़ ही जाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप पॉलिसी कराते हो तो उस समय इतना प्रीमियम consumable cover लेने में नहीं आता है। ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास में आपका consumable cover का बीमा भी हो ही जाता है। जब हम इतना सब कुछ करा सकते हैं तो एक consumable cover भी और अपने बीमा पे ऐड करवा ही सकते हैं। तो जैसे ही आप consumable cover ले लेते हैं तो जब आपकी गाड़ी का, चाहे आपकी गाड़ी का पाँच लाख रुपए भी बिल बन जाए, तो consumable cover के हिसाब से आपकी गाड़ी में मैक्सिमम हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा बारह सौ रुपये से ज़्यादा आपको देने की ज़रूरत नहीं है। जबकि अगर नॉर्मल पॉलिसी, नॉर्मल चीज़ में अगर आप consumable cover नहीं लेते हो तो आपको वो अमाउंट कम से कम बीस से तीस हज़ार रुपये आपको भरने को आ सकता है। एक इतनी सी बात, इतने से इतनी सी बात छोटे से पैसों में आप एक बड़ा बेनिफिट कमा सकते हैं। ये भी एक बिज़नेस की तरह ही रहता है, जैसे कि आपको एक चीज़ ले ली है या ये चीज़ भी ले ली है, आपने consumable cover ले लिया, रिटर्न टू इनवॉइस ले लिया, तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को उस चीज़ में सेव कर लेते हैं कि यार मैंने ये भी ले लिया है, ये भी ले लिया है, अब मेरे से कोई गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, मैं क्लेम के लिए गाड़ी छोड़ आया, अब मेरे से कोई ज़्यादा पैसे लेके दिखा दे, मैंने मैं अगर कोई आपसे ये चीज़ भी लेने के बाद में भी अगर आपसे कोई अदर चार्जेस लेते हैं या आपको वो बताते नहीं हैं, तो आप उसके लिए आप अपनी लीगल कार्रवाई के लिए आप स्वयं स्वतंत्र हैं। तो नमस्कार, जुड़े रहिए सर मेरे चैनल स्मार्ट insurance से। मैं आगे आपको एक नई चीज़ के साथ, नए वीडियो के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।